हेलो फ्रेंड्स, हम लोग आ जाते हैं अपने नेक्स्ट फॉर्म ऑफ बिजनेस पे, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्म ऑफ बिजनेस है। अगर आज की दुनिया में बोला जाए कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन कौन सा है, तो कंपनीज कलेक्टिवली हैं। जो ह्यूमन सिविलाइजेशन है उसमें एक टाइम था जब रिलीजन बहुत इंपॉर्टेंट हुए थे, धर्म का बहुत महत्व हुआ करता था, लोगों की लाइफ को धर्म बहुत ज़्यादा इंपैक्ट किया करता था। फिर ढाई सौ साल पहले लगभग नेशन स्टेट का कॉन्सेप्ट आया, अलग अलग देश बन गए, बाउंड्री एकदम फॉर्मल हो गई, कई सारे बॉर्डर्स पे तो तार तार लगा दिए गए, हमारा पाकिस्तान का बॉर्डर है, इस तरह के झगड़े भी होने लगे। तो एक नए तरह का इंस्टीट्यूशन आया राष्ट्र, जिसने लोगों को बहुत प्रभावित किया। एक बहुत बड़े ऑथर हैं युवल नोआ हरारी, तो उनकी एक बुक है सेपियंस, उसमें भी कंपनीज को बहुत दुनिया बहुत तेजी से चेंज करने वाला इंस्टीट्यूशन बोला जाता है, जो है भी। आज आप अपनी दुनिया में देखेंगे, अभी ये जिस कैमरे से रिकॉर्ड हो रहा है वो भी किसी कंपनी ने बनाया है, ये मार्कर भी किसी कंपनी का, ये बोर्ड भी किसी कंपनी का, जो इंक है मार्कर में वो भी किसी और कंपनी की है, पंखा किसी कंपनी का, लाइट्स किसी कंपनी की है, यहाँ तक कि जो दीवार पर पेंट हो रखा है वो भी किसी कंपनी का है, जो उसके पहले का वो बोलते हैं ना वॉल पुट्टी होती है वो भी किसी कंपनी का, सीमेंट भी किसी कंपनी का है, सब कुछ किसी कंपनी से घिरे हुए हैं। ठीक है, इस कमरे में मेरे दैनिक जीवन में मैं सुबह उठता हूँ तो टूथ ब्रश करता हूँ, वो भी किसी कंपनी का है, टूथपेस्ट है वो भी किसी कंपनी का है, हर चीज, खाना खा रहा हूँ तो अब तो आटा भी पैकेज्ड आता है तो वो आटा भी किसी कंपनी का है। सब कुछ ऐसा हो गया कि जितना ज्यादा हमें एज एन इंस्टीट्यूशन कंपनीज प्रभावित कर रही है उतना आप कोई नहीं करता। और कलेक्टिवली आप देखोगे तो बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जिनका टर्नओवर बहुत सारे देशों की जीडीपी से ज्यादा है। मतलब पूरा देश एक जितना पैसा कमा रहा है, जितनी वैल्यू क्रिएट कर रहा है मॉनेटरी टर्म्स में, उससे ज्यादा कई ऐसी कंपनीज है जो वैल्यू ज्यादा क्रिएट कर रही हैं। तो अब धीरे धीरे और एक तरह से बहुत सारे कुछ ऐसे नए फिलोसोफर्स हैं और लिबरल्स हैं, वो ये बोलते हैं कि कंपनीज में भी कई जगह पर हम लोग नीड्स बना देते हैं। जैसे कुछ कार्बोनेटेड ड्रिंक्स की नीड्स होती हैं, था नहीं, अभी बहुत बड़े बड़े नाम है, कोका कोला है, पेप्सी है, कोई इंसान की नीड नहीं है। ऐसे सिगरेट पीने की बात है, सिगरेट कोई नीड नहीं है, लेकिन एडवर्टाइजमेंट कर करके कर करके एक आर्टिफिशियल नीड बना दी जाती है, फिर हम लोग उसको कंज्यूम करना स्टार्ट कर देते हैं। तो पैसे की वजह से कई चीजें ऐसी चल रही होती हैं, लेकिन कई जगह पर उस तरह की हिंसा नहीं होती। कंपनीज चाहती है इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी, पैसे कमाना चाहती हैं। तो कई लोग ऐसा भी बोलते हैं कि कंपनीज जो है वो बहुत तेजी से ग्लोबलाइजेशन के प्रोसेस को बहुत तेज करते जा रहे हैं, और उस स्तर का अन्याय यहाँ पर भी होगा, इनजस्टिस यहाँ पर भी हो सकता है, जो दिखता भी है कई जगह पर। कई तरह की कंपनीज भी इस तरह के काम कर रही होती हैं, वातावरण को, को खराब करना है या फिर जो हार्मफुल प्रोडक्ट्स हैं उनको बेचना है ग्लोरीफाई करके, तो इस तरह की बहुत सारी चीजें चल रही होती हैं। लेकिन उसके बाद भी जहां पर जिस स्तर की हिंसा नेशन स्टेट और रिलीजन के नाम पर होती रही, ऐसा शायद नहीं होगा कंपनीज़ के रहते हुए, ऐसी बातें भी आती हैं। क्योंकि अल्टीमेटली उन्हें लोग चाहिए, लोग ही तो कंज्यूम करेंगे, खरीदने वाले ही नहीं रहेंगे तो समस्या हो जाएगी, माहौल नहीं होगा खरीदने बेचने का तो दिक्कत हो जाएगी। तो कुल मिलाकर के ये हम लोगों ने भूमिका इस पर डिस्कस की, कंपनीज़ बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बहुत ही ज्यादा, आज उसको हम इग्नोर नहीं कर सकते। अब वो फॉर्म ऑफ बिजनेस क्यों इंपॉर्टेंट हो गया, ये सारी चीजें देखेंगे। उससे पहले देखेंगे कि होता क्या है, उसके लक्षण क्या होते हैं, उसका मीनिंग क्या होता है। हम लोग रहते हैं इंडिया में, इंडिया में कंपनी बोला जाता है उसको, जो आर्ट हमारा कंपनीज एक्ट है 2013 का, उसमें एज ए कंपनी रजिस्टर्ड है। ये परिभाषा है कि इस अधिनियम में जो भी कंपनी की तरह रजिस्टर्ड है उसी को हम लोग कंपनी बोलेंगे। तो अपना जो अधिनियम है कंपनीज एक्ट 2013 का है, इससे पहले 1956 का था, फिर इसको हम लोगों ने काफी चेंजेस किए थे, बहुत सारे सेक्शन से जिनको हटा दिया गया था, जिनकी जरूरत नहीं थी, कुछ नई चीजें भी जोड़ी गई, जिससे कि हम उसको बदलते हुए समय के साथ अच्छा रूप दे पाए, इसलिए बदल दिया गया था। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर तो परिभाषा ये है जिससे तो कुछ समझ में आता नहीं है, है ना, <laughs> कि कंपनी वो है जो इस अधिनियम में कंपनी की तरह रजिस्टर्ड है, तो इंडिया में उसको कंपनी बोलते हैं। लेकिन इन जनरल कंपनी का के क्या क्या लक्षण होते हैं उनको देखना स्टार्ट करते हैं। तो हम लोगों ने कुछ सात आठ लक्षण लिखे हुए हैं, पांचवा लक्षण उधर है, उसको अलग से लिखा हुआ है। तो समझना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला तो भाई है कि कृत्रिम व्यक्ति होता है। कृत्रिम व्यक्ति का मतलब क्या हुआ, आर्टिफिशियल पर्सन है। आर्टिफिशियल इसलिए है क्योंकि सांस नहीं ले सकता, दौड़ नहीं सकता, बात नहीं कर सकता, खा नहीं सकता, तो आ, आ, इस, इस वजह से वो आर्टिफिशियल है। लेकिन व्यक्ति क्यों है? क्योंकि वो समझौते कर सकता है। कंपनी अपने नाम से प्रॉपर्टी खरीद सकती है, कंपनी किसी और के ऊपर मुकदमा कर सकती है, कंपनी किसी से पैसे उधार ले सकती है, कंपनी किसी और को पैसे दे सकती है, कंपनी किसी से सामान खरीद सकती है कि हम तुमको बाद में पैसे दे देंगे। ये सारे काम कंपनी कर सकती है, ठीक है। इसीलिए कंपनी जो है उसको हम लोग क्या बोलते हैं कि एक कृत्रिम व्यक्ति है, एक आर्टिफिशियल पर्सन है, कानून द्वारा बनाई जाती है, है ना। कोई नेचुरल बर्थ नहीं होता, कोई प्राकृतिक रूप से जन्म नहीं हुआ कंपनी का, कानून ने बनाया। और अपने सदस्य जो भी हैं उनसे इसका अलग अस्तित्व होता है, स्वतंत्र होता है, इंडिपेंडेंट होता है, सेपरेट लीगल आइडेंटिटी इसको हम लोग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेपरेट लीगल आइडेंटिटी, इंडिपेंडेंट है, कानूनी रूप से अलग आइडेंटिटी है। क्यों है अलग? क्या मतलब हुआ? कंपनी का अपना नाम होता है, तो आप बोलोगे दुकान का भी नाम होता है, अच्छा ठीक है। पहचान अलग होती है, दुकान भी हो सकता है अलग पहचान हो, और दुकान हो सकता है सोल प्रोप्राइटरशिप चला रहा हो, लेकिन स्वामियों से अलग परिसंपत्तियाँ और देयताएँ, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कंपनी अपने नाम से एसेट्स और लायबिलिटीज चला सकती है। जो दुकान का मालिक है वो दुकान के नाम से चलाएगा, लेकिन वहाँ पर कुछ भी दिक्कत होगी तो जो दुकान है, दुकान में मैं सोल प्रोप्राइटरशिप को मान रहा हूँ अभी, नॉट नेसेसरली दुकान में किसी कंपनी का हिस्सा हो सकता है, बट अभी मान के चलिए कि जब एकल स्वामित्व की बात है तो वहाँ पर अगर एकल स्वामित्व, कोई एकल स्वामी है जो दुकान चला रहा है, तो वहाँ पर उन दोनों को अलग अलग नहीं कर पाएगा। जब उसकी खुद की परिसंपत्तियों और खुद की देयताओं की बात आएगी तो दुकान को भी वो अपनी संपत्ति मानेगा और दुकान का जो उधार है वो वास्तव में उसी के ऊपर उधार है, ठीक है। लेकिन कंपनीज में ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि इनका स्वतंत्र अपना वैधानिक अस्तित्व है, स्वतंत्र कानूनी अस्तित्व है। अच्छा, ये दूसरा चीज हो गई, हमको समझ में आ गई। तीसरी क्या विशेषता है? स्थापना।
कंपनी स्टार्ट करना रिलेटिवली काफी कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स बनाने पड़ते हैं जिनको हम लोग बोलते हैं प्रलेख तैयार करना हिंदी में। ऐसे ही कई सारे ऐसे कंप्लायंसेस होती हैं। कंप्लायंस समझते हैं कि कानून में कुछ दे रखा है जिसका आपको पालन करना पड़ेगा, फिर आप कई सारे फॉर्म्स भरते हो, फिर आपको कई नॉर्मली अभी हम लोग इंडिया में क्या करते हैं, जो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स होते हैं उन्हीं के थ्रू हम लोग अप्लाई करते हैं। एक आम आदमी तो खुद कर भी नहीं पाएगा कि कंपनी कैसे खोलनी है, लेकिन इसमें उसको पैसे देने पड़ते हैं, तो ज्यादा खर्चीली प्रोसेस भी है, समय भी लगता है। आप ऐसा नहीं है कि आपने जो भी बनाया वो करके लिख दिया, तो उसमें कई बार आपका नाम रिजेक्ट हो रहा होता है। तो वो जो पूरी प्रोसेस है वो कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। तो कैसी प्रोसेस है, समय लगता है, खर्चीली प्रक्रिया है, जटिल प्रक्रिया है। कार्य शुरू करने से पहले ही आपको डॉक्यूमेंट्स कई बनाने पड़ जाते हैं और कई कानूनी आवश्यकताओं का पालन करना पड़ता है, कई सारी कंप्लायंसेस होती हैं। तो ये तो आपको सीधे सीधे दिख जा रहा है कि भाई ये तो एक अच्छी चीज नहीं है। अभी हम लोग इसी की लिमिटेशंस पढ़ेंगे, सीमाएं क्या क्या है कंपनी की और इसके फायदे क्या क्या है। तो आपको ये तो एकदम दिख रहा है कि भाई ये तो बड़ा कठिन है, एकल स्वामित्व में तो कुछ नहीं है, कुछ से कुछ बताना ही नहीं, आपने स्टार्ट कर दिया। साझेदारी भी बहुत आसान होती है, हिंदू फैमिली बिजनेस में भी चल ही रहा होता है और सोसाइटीज में हमें रजिस्टर कराना पड़ता है, वहां पर आवश्यकताएं होती हैं, तो वो भी थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स रहता है, लेकिन उसका उद्देश्य अलग होता है, सेवा भाव के लिए किया जाता है। यहाँ पर क्या होता है, आपको बिजनेस करना है, लेकिन उसके पहले अगर आप कंपनी स्टैब्लिश करके कंपनी के नाम से बिजनेस करोगे तो यहाँ पर आपको समय देना पड़ेगा। अच्छा, अगला पॉइंट क्या है? अगला पॉइंट आता है परपेचुअल सक्सेशन का। किसका? परपेचुअल यानी कि शाश्वत उत्तराधिकार। कंपनी कैसे बनी? कोई नेचुरल बर्थ तो था नहीं, किसी ने जन्म तो दिया नहीं, कंपनी बनी है कानून से। तो जब तक कानून से खत्म नहीं की जाएगी कंपनी चलती रहेगी, समझ रहे हैं? कंपनी चलती रहेगी। तो कंपनी को खत्म किया जाता है, उसको बोला जाता है वाइंडिंग अप। क्या बोलते हैं? वाइंड अप करना। वाइंड अप समझते हैं कि सब चलो सामान बटोर के चलो चले चलते हैं, है ना, कि जो कुछ भी सामान था, ऐसे मेला लगता था छोटे पे, मुझे याद है, तो कोई सामान आया बेचने के लिए और उसने अपना बेचा सामान, जो भी बात शाम हो गई तो उसने ऐसे ऐसे करके बटोर करके निकल गया, उसको हम लोग बोलते हैं वाइंड अप। तो वाइंडिंग अप एक, एक टर्म बोला जाता है कंपनीज को भी, जब सब कुछ चलो बटोर करके <laughs> उठा लेते हैं, कंपनी को खत्म करते हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं वाइंडिंग अप या समापन, हिंदी में बोल दीजिए। अब एग्जैक्ट टर्म नहीं है समापन वाइंडिंग अप का, लेकिन ठीक है, यही होता है प्रॉब्लम कि बहुत सारे ऐसे टर्म्स हैं जो हम लोगों ने हिंदी में यूज ही नहीं किया। अभी भी जो इंडिया में कानून चल रहा है उसमें भी हम लोग सारे टर्म्स को नॉर्मली इंग्लिश में यूज कर रहे होते हैं। इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट मिलता है हम लोगों को जब कंपनी स्टैब्लिश करते हैं, तो उसमें समामिलन प्रमाण पत्र नहीं बोलते हैं आमतौर पर। तो वो जो भाषा है उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं, थोड़े थोड़े टर्म्स आप सीखते चले जाइए। तो वाइंडिंग अप के द्वारा ही हम लोग क्या करते हैं, किसी कंपनी का समापन करते हैं। ये हमारा चौथा पॉइंट हो गया। पांचवा पॉइंट यहाँ पर मैंने लिखा नहीं है, पांचवा पॉइंट लिखा हुआ है वहां पर। क्यों लिखा हुआ है? कंपनी में बहुत जो पूंजी लगानी पड़ती है, तो पूंजी को हम लोग छोटे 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 हिस्सों में तोड़ देते हैं और उस हिस्से को बोलते हैं अंश। अंश का मतलब ही होता है हिस्सा। अब अंश को हिंदी में बोलते हिंदी में बोलते हैं अंश, इंग्लिश में बोलते हैं उसको शेयर्स। अच्छा, तो जिसके पास शेयर्स होते हैं उसको बोलते हैं अंशधारक। क्या बोलते हैं? अंशधारक। इंग्लिश में बोलते हैं शेयर होल्डर्स। ठीक, अब शेयर होल्डर्स तो बहुत सारे हो सकते हैं। तो दो तरह की कंपनीज होती है, एक होती है पब्लिक और एक होती है प्राइवेट। तो प्राइवेट और पब्लिक कंपनीज के बारे में हम लोग अगले के अगले वीडियो में पढ़ेंगे, अगले वीडियो में लिमिटेशंस और वो सारी चीजें देखेंगे। तो होता क्या है कि जो अंशधारक होते हैं ना, वो लोग आपस में चुनाव करते हैं किसका? बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर्स के लिए, निर्देशक मंडल। निर्देशक मंडल में कौन कौन जाएगा? तो नॉर्मली वहाँ पर जो वोटिंग है वो पूरी तरह से डेमोक्रेटिक नहीं होती है। देखिए, प्रजातांत्रिक में क्या होता है कि सारे लोग, चाहे आप छोट कम पैसे हैं, चाहे आप लड़का हो, कुछ भी है, आपको भी एक वोट मिलेगा। अठारह वर्ष से आप ऊपर हो गए, यूनिवर्सल जो हमारे यहाँ पर है एक सिस्टम, उसमें सारे लोगों को मिलता है। ऐसा नहीं होता कि आपके हमने लिमिट लगा रखी है, ठीक? तो कि आपके पास इतना पैसा हो तभी आप वोट कर सकते हो, आपकी कितनी शिक्षा हो तभी कर सकते हो, इस तरह का नहीं होता कि आप नहीं नहीं यहाँ रहते हो तभी आप कर सकते हो। लेकिन आमतौर पर जो बहुत ही कॉमन तरह के प्रपोजल्स होते हैं उसमें तो हम लोग दो तरह से वोटिंग होती है नॉर्मली। अभी मैं इसको डिटेल में पढ़ाऊँगा आपको आगे, अकाउंटेंसी में भी हम लोग देखेंगे। तो नॉर्मली आप ऐसा समझिए, एक तो होता है हाथ उठा करके, तो हाथ उठा करके मान लीजिए तीस लोग बैठे हुए शेयर होल्डर्स, सोलह लोगों ने भी हाथ उठा दिया तो वो वाला प्रपोजल पास कर देंगे। और इस तरह के प्रपोजल्स बहुत इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। कुछ ऐसे प्रपोजल्स होते हैं जो काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, उसमें आपकी वोटिंग का उतना वजन होता है जितने आपके पास शेयर्स है। मेरे पास शेयर्स हैं दस हजार, आपके पास है पाँच शेयर्स, तो मेरा वोट बहुत ज्यादा पावरफुल है आपसे, पाँच है आपका, मेरा दस हजार है, तो दो सौ गुना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और दो सौ गुना की बात नहीं, मतलब वहाँ पर भी आप टोटल नंबर ऑफ शेयर्स में देखोगे कि फिफ्टी परसेंट शेयर्स वालों ने अगर किसी जगह पर वोट कर दिया तो उसको माना जाएगा, तो वो वोटिंग अलग तरह से होती है। लेकिन आप समझिए कि जब हम लोग बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स चुनते हैं तो उसमें भी हमारे जो वोट शेयर है उसकी बात होती है। अब उसमें कभी-कभी वोट करने में रेस्ट्रिक्शन भी लगाया जाता है, जैसे मान लीजिए आपसे जितने रुपए लेने थे शेयर खरीदने के नाम पर आपने उतने नहीं दिए, तो नॉर्मली जो नॉर्मली आर्टिकल्स ऑफ जो, जो कंपनी के आर्टिकल्स होते हैं उसमें ये लिखा जाता है कि जब तक आप पूरे पैसे नहीं दे रहे हो तब तक आपसे वोट का अधिकार आपके पास नहीं रहेगा, इस तरह की चीजें होती है। लेकिन आप ये समझिए होता क्या है कि अंशधारक, ये किसकी बात कर रहे हैं हम लोग, ये नियंत्रण की बात करें कि कंपनी में नियंत्रण कैसे होता है, कंट्रोल कैसे किया जाता है। तो नियंत्रण कंट्रोल में क्या होता है, अंशधारक लोगों ने जो भी शेयर होल्डर्स थे, जो कंपनी के मालिक है वास्तव में, उन्होंने एक अपना प्रतिनिधिमंडल चुना जिसको हम लोग बोलते हैं निदेशक मंडल, इंग्लिश में बोलते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। बहुत ही कॉमन टर्म है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, आप भी याद रखिएगा। और यही लोग वास्तव में कंपनी को मुख्य रूप से मैनेज कर रहे होते हैं, कई बार डे टू डे लाइफ में नहीं करते हैं। जो बड़ी कंपनीज होती है उनमें तो ऐसा होता ही है कि डे टू डे लाइफ में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स नहीं मैनेज कर रहा है, डे टू डे लाइफ में जो लोग मैनेज करेंगे उनको ये लोग सेलेक्ट करते हैं, और उसमें भी किसको, टॉप मैनेजमेंट को, जो सबसे ऊपर के लोग हैं, जैसे गूगल में सुंदर पिचाई साहब है, ठीक है, सत्या नडेला साहब का भी एग्जाम्पल देता हूँ। ऐसे इंडिया के बहुत सारे आईबीएम के जो चीफ थे रजत गुप्ता जी थे, अपने मैकिन्जी जो कंपनी है उसके हेड हुआ करते थे, सीईओ होते। तो जो मुख्य प्रबंधक है उनको चुनने का, सिर्फ मुख्य को नहीं, उसके साथ साथ जो काफी उच्च स्तर के मैनेजमेंट मैनेजर्स होते हैं उनको चुनने के लिए बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स काम करता है। तो नॉर्मली परोक्ष रूप से इनका कंट्रोल रहता है, डायरेक्टली नहीं रहता। यहाँ पर मिल्कियत और प्रबंधन इसमें अंतर हो जाता है। मालिक कोई और है, प्रबंधन कोई और करेगा। प्रबंधन वो करेगा जो प्रबंधन करने में एक्सपर्ट है। मालिक लोग वो है जिनके पास उस कंपनी का हक है, जिनके पास उनकी ओनरशिप है। अच्छा, अब समझिए, अंश को हम लोग बोलते हैं शेयर, शेयर मतलब हिस्सा, किसका हिस्सा, पूंजी का। और जो पब्लिक लिमिटेड कंपनीज होती है ना, पब्लिक कंपनीज होती हैं, उसमें बहुत इजीली आप शेयर्स ट्रांसफर कर सकते हो। जितने भी स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड कंपनीज हैं उनमें आप क्या है, आपको खरीदना है, आपने शेयर्स खरीद लिए, डीमैट अकाउंट खोल करके आपको बेचना है, आपने बेच दिया, कोई ना कोई खरीद लेगा, तो बहुत ईजी ट्रांसफरेबल होते हैं। प्राइवेट लिमिटेड में वैसा नहीं होता, लेकिन फिर भी ट्रांसफरेबिलिटी भी बहुत अच्छा एक इसकी खासियत होती है, एक, एक गुण है, उसको भी हम लोग जब देखेंगे तो देखेंगे, बात करेंगे। अच्छा, तो हमें ये भी समझ में आ गया, नियंत्रण में हम लोगों ने देख लिया। अगला पॉइंट आता है हमारा दायित्व का, लायबिलिटीज का। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत ही अच्छा पॉइंट है। असीमित नहीं होती है, सीमित लायबिलिटी होती है। कंपनी डूब गई तो आपके व्यक्तिगत एसेट्स को नहीं लिया जाएगा, कंपनी में आपका जितना हिस्सा था मैक्सिमम उतना आपको पे करना पड़ेगा। अब यह जरूर हो सकता है कि आपने कंपनी के दस हजार शेयर्स खरीद रखे थे, दस रुपए का एक शेयर था तो आपको एक लाख रुपए देने थे, लेकिन आपने सात रुपए ही चुकाए, तीन रुपए हर शेयर पर बाकी रह गया, दस हजार शेयर आपके पास, तो आपसे तीस हजार रुपए मांगे जा सकते हैं तब जब हानि की भरपाई के लिए कंपनी के सारे जो भी संसाधन थे वो कम पड़ गए हैं, उसके बाद आपके पास पैसे बकाया है, तो आपका जो हिस्सा है, आपने जितना हिस्सा खरीद रखा है या खरीद रखा है आपने पैसे नहीं चुकाए, उतना ही मांगा जाएगा, व्यक्तिगत प्रॉपर्टी को अलग रखा जाएगा। और इसी वजह इसी वजह से जो लायबिलिटी है जो देता है वो कितनी होती है, सीमित नहीं, सीमित होती है, असीमित नहीं होती। ये काफी बड़ा पॉइंट है कंपनीज ने जिस तरह से रिवोल्यूशनाइज कर दिया किसको, जो भी हमारा व्यवसाय करने का तरीका हुआ करता था। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको धीरे धीरे चीजें समझ में आएंगी कि लायबिलिटी सीमित होने की वजह से, क्योंकि सदस्यों से उनकी अदत्त राशि ली जा सकती है जो उनको चुकानी तो नहीं चुकाई गई, बाकी नहीं लिया जाता, प्राइवेट प्रॉपर्टी उनकी अलग रखी जाती है। अच्छा, अगला बात आ जाती है सार मुद्रण। बहुत आसान है, कंपनी कोई इंसान तो है नहीं, आप बोलोगे कृत्रिम व्यक्ति है, कृत्रिम है ना, नेचुरल नहीं है, साइन कर नहीं जा सकता, पढ़ा लिखा है नहीं, तो कंपनी ने किसी डॉक्यूमेंट पर समझौते तो कर सकता है, तो कंपनी का समझौता कैसे माना जाता है, जब वो ठप्पा लग जाता है, मोहर लग जाती है, उसी को हम लोग बोलते हैं कॉमन सील, सार्वमुद्रण, क्योंकि इंसान नहीं है तो जिस डॉक्यूमेंट पर कंपनी का ठप्पा नहीं लगा हुआ है उसको मानने के लिए कंपनी बाध्य नहीं होती है, ठीक है। तो कंपनी के साइड से अब करता कौन है, तो कंपनी में ही कुछ लोग होते हैं जिनके पास उस तरह के अधिकार होते हैं, डायरेक्टर्स करते हैं कई बार, ठीक। तो कंपनी की मोहर लगाना, जो मोहर है एक तरह से उसी को आप समझ लीजिए कि उसको बोलते हैं सार्वमुद्रण, और हस्ताक्षर के बराबर माना जाता है इसको, ठीक है, क्योंकि खुद तो हस्ताक्षर कर नहीं सकती है। अच्छा, अब जोखिम क्या है, नुकसान हो गया, कोई कंपनी में डूब गई, बहुत सारी कंपनी डूबती रहती हैं, तो जो जोखिम है, रिस्क है कंपनी से जुड़ा हुआ, वो सारे अंश धारकों के बीच में क्या होता है, बढ़ जाता है। तो बहुत सारे लोगों को आप क्या कर सकते हो, जोखिम को बांट देते हो, ये भी एक तरह का इसका एडवांटेज मिलता है। तो हम लोगों ने क्या किया है, संयुक्त पूंजी कंपनी जो बहुत ही एक रिवोल्यूशनरी आइडिया है, इसको देखना स्टार्ट किया है। अब हम लोग अगले वीडियो में थोड़ा बड़ा हो जाएगा, इसलिए बहुत संक्षेप में क्या-क्या फायदे हैं इसके और क्या-क्या नुकसान है उसको देख लेते हैं, और फिर टाइप्स देखेंगे पब्लिक और प्राइवेट क्या होता है उसको देखते हैं। काफी इंटरेस्टिंग है। मुझे तो जब पहली बार आप समझोगे एक बार कि बिजनेसेस जो फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है उसका इवोल्यूशन कैसे हुआ और कंपनी ने किस तरह से चीजें चेंज की, तो आपको बहुत मजा आएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल. बाकी सारे लोगों के साथ शेयर करिए, लाइक करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए, जिससे कि नए वीडियोस आने पर आपको पता चलता रहे। मिलते हैं।
इस वीडियो के प्रायोजक हैं आप, और अगर आप ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करना चाहते हैं तो पैट्रियन पर जाकर या फिर स्क्रीन पर दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन कर अपना योगदान जरूर दें।